अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, पूरी दुनिया में अब ईद जो है वो ख़त्म हो चुकी है, तो लोग तो दोस्तों नॉर्मल काम फिर से वहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। तो साथियों, कतर से रिलेटेड एक मैं आपको अहम जानकारी देने वाला हूँ। एक भाई ने मुझसे पूछा था, भाई क्या वर्क वीज़ा का काम नहीं हो रहा है, क्या आज़ाद वीज़ा बंद हो गया है? इस बारे में दोस्तों कुछ भाई ने पूछा है तो उसके बारे में कुछ आपको जानकारी दूंगा और भी कुछ खबरें कतर से आ रही इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो वीडियो मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको वीडियो की हर एक जानकारी आपको मिल सके। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं हम लोग वीज़ा के बारे में। तो साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता है, कतर में फैमिली वीज़ा और विजिट वीज़ा जो उसे खोल दिया गया है बारह जुलाई से ही। आपको इसके बारे में बखूबी पता होगा। फैमिली वीज़ा को दोस्तों आप कतर आपको मेट्रास टू एप्लीकेशन से अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों यदि आप विजिट वीज़ा अप्लाई करना चाहते हो तो B F X global website पे जाके वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो, जिसके लिए आपको सारा प्रोसेस वहाँ पे फॉर्म वगैरह भरना पड़ेगा, उसके बाद अप्लाई कर सकते हो। तो भाई कुछ भाई ने मुझसे ये पूछा कि भाई क्या वर्क वीज़ा आज़ाद वीज़ा बंद हो चुका है? तो भाई मैं आपको बताना चाहूँगा, वर्क वीज़ा और आज़ाद वीज़ा जो है वो बिल्कुल भी बंद नहीं हुआ है। जो भी आपको ये कह रहा है वो आपसे फालतू की न्यूज़ आपको सुना रहा। बताना चाहूँगा कि जैसा कि आप लोग को पता है, ईद के टाइम से बीस तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक क्या है वो पूरी कतर में छुट्टी दी गई है, वो गवर्नमेंट की तरफ से छुट्टी है। तो जो भी वीज़ा का काम जो चलता है वो गवर्नमेंट की तरफ से काम चलता है, इसलिए दोस्तों वो काम सब सब फिलहाल अभी प्रोसेस में नहीं चल रहा है, यानी काम फिलहाल अभी बंद है, क्योंकि पच्चीस तारीख तक सारी छुट्टियां हैं। तो जो भी आपने वीज़ा को जो अप्लाई किया था तो वीज़ा का जो काम है वो आपका रुका हुआ है, प्रोसेसिंग नहीं हो रहा है। इसी के वजह से यदि आप चेक करते होगे तो लिखा तो वर्क इन प्रोग्रेस आपको लिखा रहा होगा। तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं दोस्तों, अभी वीज़ा वर्क वीज़ा आज़ाद वीज़ा बंद नहीं हुआ है, बस अब पच्चीस तारीख तक आपको वेट करना पड़ेगा। और फ्लाइट के लेकर भी दोस्तों यही अपडेट है, क्योंकि बीस से पच्चीस तक अभी कोई भी फ्लाइट की बुकिंग नहीं हो रही है। जो पहले जो पहले आपने करवा लिया था उसी का बुकिंग था, इधर आपको बुकिंग नहीं करने का मौका मिलेगा क्योंकि सभी चीज़ें अभी बंद की गई है। तो बस आपको दो चार दिन, दो दिन, तीन दिन और वेट करना पड़ेगा। उसके बाद जो भी काम आपका रुका हुआ तो वो स्टार्ट हो जाएगा। ईद की छुट्टी पूरी जैसे ही ख़त्म होती है वो सारा काम आपका फिर से प्रोसेसिंग में चला जाएगा और आपका काम जो है वो तेज़ी से होने लगेगा। अब साथियों एक खबर और आई दोस्तों, ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से बताया जा रहा दोस्तों, ट्रैफिक डिपार्टमेंट ईद के दूसरे दिन और पहले दिन स्टार्टिंग में बहुत ही नॉर्मल ट्रैफिक रहा। उसके बाद दोस्तों जैसे ही नमाज़ ख़त्म हुई, उसके बाद वहाँ पे ईद को लेकर वहाँ पे नमाज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा भीड़ हो गई, लोगों को काफ़ी आना जाने में दिक्कत होने लगी, जिसके बाद ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से काफ़ी मुस्तैदी से काम किया और आधे से एक घंटे के अंदर सभी ट्रैफिक को नॉर्मल कर दिया। बताया जा रहा जितने बुच्चड़ खाने थे वहाँ पर आसपास के तीनों दिन, यानी दोस्तों ईद के पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन वहाँ पे भीड़ भाड़ देखने को मिला। पर ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से सभी बूचड़ खानों में वहाँ पे कंट्रोल किया, भीड़ को संभाला और ट्रैफिक को बिल्कुल भी जाम नहीं होने दिया। तो दोस्तों ट्रैफिक डिपार्टमेंट ट्रैफिक डिपार्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छी बात है।
अगली खबर साथियों जो आ रही है वो दोस्तों कतर एयरलाइंस की तरफ से आ रही है। तो साथियों कतर एयरलाइंस को बताना चाहूँगा साथियों कि आपको उनको एयरलाइन ऑफ द ईयर का 2021 का खिताब उनको दिया गया है, जिसके लिए catering of the year, business of the year और एयरलाइन ऑफ द ईयर, ये तीनों खिताब दोस्तों 2021 में कतर एयरलाइंस को ही दिया गया। दोस्तों तीन सालों से उन्हीं को मिल रहा है, तो इस बार भी दोस्तों इसी को मिला है। पूरे ईस्ट में दोस्तों सबसे अच्छी एयरलाइन की सर्विस कतर की रही, इसके लिए दोस्तों कतर एयरलाइंस को इसके लिए अवार्ड दिया गया है। दोस्तों यदि कोई भी और सवाल मुझसे आप पूछना चाहते हैं तो मुझसे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके सवालों का जवाब देने का। और यदि आपका सवाल कुछ आप, हमको कुछ ज़्यादा बेहतर लगा तो आपके लिए खास तौर पर वीडियो बना दूंगा ताकि आपको फिर भी जानकारी मिल सके। तो यदि कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझसे पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर।